Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
देवरिया जनपद में टीबी के सामान्य रोगियों के साथ साथ एमडीआर रोगियों की संख्या प्रतिवर्ष बढ़ती जा रही है। एमडीआर रोगियों को लेकर बड़ी चता के क्रम में देवरिया में ही शासन ने डीआरटीबी सेंटर खोलने का फरमान जारी कर दिया है। इसके लिए जिला चिकित्सालय में चार बेड के अलग चार कमरे का वार्ड चिन्हित कर लिया गया। यहाँ बहुत जल्द डीआरटीबी सेंटर खुल जाएगा, जिसमें एमडीआर रोगियों को भर्ती कर उनका इलाज किया जा सकेगा। इसके पूर्व एमडीआर रोगियों को जिला चिकित्सालय से मेडिकल कॉलेज गोरखपुर रेफर कर दिया जाता था, जिससे मरीजों को तो परेशानी होती ही थी, अन्य लोगों में भी बीमारी फैलने की प्रबल संभावना रहती थी। कारण एमडीआर रोगी अगर खांस दे या छींक दे तो तकरीबन तीन मीटर की परिधि में सामान्य व्यक्ति को संक्रमित होने का खतरा रहता है। वहीं जिले में इस वर्ष एमडीआर रोगियों की संख्या 200 का आंकड़ा पार गई है, जिसे लेकर विभाग की चता बढ़ना लाजिमी है। ऐसे में इसकी सूचना समय समय पर विभागीय उच्चाधिकारियों को जिला क्षय रोग विभाग देता रहा। शासन ने देवरिया में ही एमडीआर रोगियों की चिकित्सा के लिए डीआरटीबी केंद्र खोलने का फरमान जारी किया। इसके लिए मुख्य चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर छोटेलाल ने वार्ड और कमरे भी मुहैया करा दिया है। रंगाई पुताई व साफ सफाई के साथ ही फर्नीचर व बेड का इंतजाम किया जा रहा है। यहाँ एक नोडल अधिकारी, दो स्टाफ नर्स, एक टीबीएचबी की तैनात रहेंगे। यहाँ कम से कम एमडीआर का रोगी 48 घंटे भर्ती रहेगा। उसे नौ दवाएं व सारा दवा इलाज निःशुल्क किया जाए। सामान्य रूप से टीबी के बीच एमडीआर मल्टी ड्रग रजिस्ट्रेशन वे रोगी हैं जो टीबी की सामान्य दवा खाने से ठीक नहीं होते हैं, या यूं कहें उन पर टीबी की सामान्य दवा काम नहीं करती है। ऐसे मरीजों का सीबी नेट मशीन से जांच किया जाएगा और उसके बाद डीआरटीबी केंद्र में भर्ती किया जाएगा। भर्ती मरीज को कम से कम 48 घंटे केंद्र में रुकना पड़ेगा। उसके बाद उसे दवा देकर घर भेजा जाएगा। घर पर प्रतिदिन छह माह तक मरीज को केनामाइसिन का इंजेक्शन लगेगा। रोगी की 24 माह दवा चलती है। हालांकि दवा इलाज सब कुछ निःशुल्क है, लेकिन मरीज आराम मिलने पर दवाओं को बीच में ही लापरवाही कर ब्रेक कर देते हैं। यह ठीक नहीं है। जिला चिकित्सालय में डीआरटीबी केंद्र खुलने जा रहा है। यह जिले के टीबी रोगियों के लिए बड़ी उपलब्धि है। अब एमडीआर रोगियों को मेडिकल कॉलेज गोरखपुर इलाज के लिए नहीं जाना पड़ेगा। जिला मुख्यालय पर ही एमडीआर रोगियों के भर्ती व इलाज का इंतजाम हो जाएगा। तैयारी अंतिम दौर है। बहुत जल्द इस केंद्र का उद्घाटन किया जाएगा। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार झा, जिला क्षय रोग अधिकारी देवरिया।